Good morning friends, फिर निकल गए जंगली रिजॉर्ट के लिए। आज संडे का दिन है, थोड़ा लेट निकला हूँ। अभी बज रहे हैं टेन फोर्टी और मैं बस निकला ही हूँ, अभी हाईवे पे चढ़ा हूँ इंदिरापुरम से। आज दोस्तों मैं जंगली रिजॉर्ट जाऊंगा लंबा वाला रूट लेके। लंबा मतलब जो हमारा ऑफिशियल रूट है जंगली रिजॉर्ट का, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कि ऑफ रोडिंग नहीं करना चाहते और आपको पता है जंगली रिजॉर्ट में ऑफ रोडिंग है दस किलोमीटर की, पांच रिवर स्ट्रीम क्रॉस करनी होती है। हालांकि सारी गाड़ियां चली जाती है जिनका ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ सत्तर एम एम से ऊपर होता है, फिर भी बहुत लोग कंफर्टेबल फील नहीं करते। तो एक जो हमारा ऑफिशियल रूट है नीलकंठ महादेव मंदिर के पास से, वैसे दिल्ली से हमारा जंगली रिजॉर्ट पड़ता है दो सौ पच्चीस किलोमीटर, लेकिन अगर आप उस रूट को फॉलो करोगे, गूगल मैप्स में देखोगे लोकेशन में, तो वो सम करीब दो सौ चालीस या दो सौ पचास किलोमीटर दिखाता है, क्योंकि वो घूम के रूट है। लोकेशन तो वही दिखाती है जो ऑफिशियल है, क्योंकि ऑफ रोडिंग को तो गूगल रास्ता दिखाता ही नहीं है, वो तो रिवर है उसके लिए। तो उस रूट से कभी मैंने वीडियो नहीं बनाया, तो आज मैं उस रूट से जाऊंगा वीडियो बना के, ताकि लोग जो गेस्ट आ रहे हैं उनको भेज दूं तो उनको भी आइडिया रहेगा कैसे कैसे आना है, क्योंकि एक दो जगह पे लोकेशन भटकाती है उसमें लास्ट में। और दूसरा मैंने सोचा था एक बार जब से ये मेरठ हाईवे बन गया है और Roorkee By Pass बन गया है, मैं कभी डायरेक्ट जंगली रिजॉर्ट नहीं गया। गया हूँ कई बार गया, लेकिन बीच बीच में कुछ ना कुछ काम थे तो काम निपटा है। तो मैंने अभी तक ये नहीं देखा कि कितना टाइम लगता है अगर नॉर्मल हंड्रेड की स्पीड पे जाओगे तो। अभी आप देख रहे हो स्पीड अपनी हंड्रेड पे ही है, तो नॉर्मल जो स्पीड पे हम जाते हैं जंगली रिजॉर्ट में कितनी देर में पहुंचते हैं। तो टेन फोर्टी पे चला हूँ मैं इंदिरापुरम से, और अब देखता हूँ कि जंगली रिजॉर्ट कितने बजे पहुँचता हूँ। दोनों रूट का कैलकुलेशन निकाल लूँगा, क्योंकि जहाँ से ऑफ रोडिंग वाला रूट है वहीं से निकलना है मुझे, उस पॉइंट से थर्ड ब्रिज जो चिल्ला कैनाल वाला है, तो वहाँ पे टाइम गिन लूँगा, तो वहाँ से जंगली रिजॉर्ट ऑफ रोडिंग करके आधा घंटा लगता है। ये लंबा रूट है तो इस पर थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, तो दोनों रूट्स का आइडिया लग जाएगा कि आजकल कितना टाइम लग रहा है। और आज मैं नाश्ता करके चला हूँ, क्योंकि टेन फोर्टी पे निकला हूँ, तो रास्ते में हल्दीराम में रुकूंगा नहीं, और पुष्कर को बोल दिया लंच बनाने के लिए, तो सीधे फिर अब घर से खा के निकला हूँ और जंगली रिजॉर्ट में ही खाऊंगा। कोशिश तो है कि गाड़ी रोकना ना पड़े, पानी भी साथ में ही है, देखते हैं फिर। और एक बात और, जो मैंने पिछली दो बार में बताया था कि भाई तीन पहियों में नाइट्रोजन है, राइट वाले फ्रंट में नॉर्मल हवा है, इस बार ऐसा नहीं है। इस बार मैंने भरवा ली है नाइट्रोजन, तो चारों पहियों में नाइट्रोजन है। ग्यारह तीस में मेरठ आ गया, टेन फोर्टी भी चले थे इंदिरापुरम से।
आज ट्रैफिक काफ़ी है रास्ते में, आ, मतलब गाड़ी बीच बीच में कभी ये मेरठ बाईपास चल रहा है, लेकिन गाड़ियाँ तो पूरे रास्ते से, इवन एक्सप्रेसवे में भी आज बहुत गाड़ियाँ थी। और दूसरा मैंने अभी बोला था कि डायरेक्ट जाऊँगा, कहीं रुकूंगा नहीं, लेकिन अभी पुष्कर का फ़ोन आ गया रिजॉर्ट से कि कि सर डीजल ले आना जनरेटर के लिए, क्योंकि आज मिस्त्री आया हुआ है, जनरेटर कुछ ख़राब था तो रिपेयर करने भेजा था, तो मिस्त्री अभी पहुंच चुका है वहाँ पे। अभी मतलब जनरेटर ठीक हो गया है, उसको स्टार्ट करना है। और वो डीजल उसने सोचा कि रिजॉर्ट में होगा, रिजॉर्ट में ख़त्म था, तो अभी तो मुझे टाइम लगेगा, मेरठ में हूँ, लेकिन मैं हरिद्वार से फिर वो जरी कैन खरीदूंगा और वहीं पे डीजल लेके फिर आगे जाऊंगा। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, रीज़न पता नहीं चल रहा है क्या चक्कर है। चार धाम खुल गए, ये रीज़न तो नहीं है, लेकिन ये गाड़ियाँ चार धाम की है नहीं। चार धाम जाने वाली गाड़ियाँ अलग ही दिख जाती हैं, सामान बहुत ज़्यादा होता है ना। मेरठ टोल आने वाला है, टाइम हुआ है ग्यारह बज के बावन मिनट। यहाँ भी हैं दस बारह गाड़ियाँ आगे हैं। यहाँ भी ये उनकी मशीन काम नहीं करती, ये नाइन्टी फाइव रुपीज़ का है और ये हाथ में स्कैनर मशीन लेके करते हैं। या मेरे में काम कर रही है शायद, इनकी गाड़ी वाला रीड नहीं कर रहा था, इसलिए इन्होंने स्कैनर मशीन लगाई थी। बारह बज के दस मिनट हुए हैं, खतौली का जो बाईपास है वहाँ से निकल रहे हैं बारह बज के बीस मिनट पे। लेकिन सॉरी हल्दीराम जी, आज नाश्ता करके आया हूँ, खाना रिजॉर्ट में खाना है, अगली बार मिलेंगे। आज दोस्तों बहुत सारा सामान कैरी कर रहा हूँ गाड़ी में। जंगली रिजॉर्ट के लिए लाइट्स लेके आया था भगीरथ प्लेस से, क्योंकि मानसून में काफ़ी लाइट्स ख़राब हो जाती हैं। अभी तक वाइट लाइट्स यूज़ कर रहे थे हम लोग जंगली रिजॉर्ट में, और कैंप चैन लैंसडाउन में भी आपने देखा होगा एक ही कलर की लाइट्स मैंने लगाई है, वाइट वाली। तो लैंसडाउन की लाइट्स ख़राब नहीं हुई, यहाँ की काफ़ी फ्यूज़ हो गई थी, तो मैं लाया हूँ वार्म कलर की लाइट्स। ये पीछे देख रहे हो आप, लाइट्स रखी हुई हैं। और अर्थिंग का वायर चेंज करना है तो ये रोल पड़ा हुआ है अर्थिंग के वाला, अर्थिंग के वायर का। और एक स्टीरियो भी लेके आया हूँ, वो भी पड़ा है इसमें। मेरे बैग वगैरह पीछे है, लैपटॉप यहाँ रखा हुआ है। अब जो डीजल लूँगा हरिद्वार में उसको यहाँ रखना पड़ेगा। लाइट्स, नई लाइट्स कैसी लग रही हैं उसका मैं वीडियो में भी दिखाऊंगा आपको, और कुछ स्टिल फोटोग्राफी भी करूंगा अपनी वेबसाइट के लिए, जंगली रिजॉर्ट डॉट कॉम जो वेबसाइट है, मेरी बनाई हुई वेबसाइट है। आप देखो, मैं आपको पता है कि नहीं पता, वैसे तो मैंने I T से सैप भी किया हुआ है और वेबसाइट मैं खुद ही बनाता हूँ और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन भी मैं खुद ही करता हूँ।
तो मेरी सारी जो होटल्स हैं सबकी वेबसाइट मैंने अपने हाथ की बनाई हुई है। और पहले मैं वेब डिज़ाइनर रखता था, लेकिन उसका काम होता था वेब वेबसाइट बनाना, और वो पेन ड्राइव में बना के लड़की मुझे दे देती थी, फिर मैं ऑप्टिमाइज़ खुद ही करता था। जब पहले इंटरनेशनल काम भी था, जब मेरी कोई दूसरी कंपनी है जो हमारा हॉलीडे प्राइवेट लिमिटेड, चयन होटल्स में तो मैंने कभी रखा नहीं कोई वेब डिज़ाइनर, क्योंकि लिमिटेड ही होटल है, अभी बाईस के हैं करीब। आप लोग की दुआ रही तो सौ हो जाएंगे, तब देख लेंगे, टाइम नहीं रहा तो रख लेंगे। लेकिन खुद बनाने से क्या होता है कि जो चीज़ यूज़र फ्रेंडली होती है वो डायरेक्ट, क्योंकि हर चीज़ आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते कि ऐसा बना दो ऐसा बना दो। जो चीज़ आपके माइंड में होती है आप खुद बना के अच्छे से कर सकते हो। जैसे वीडियो एडिटिंग है, एडिटिंग आप खुद करोगे तो आपको पता है ये रखना है, ये निकालना है, ये रखना है। एडिटर करेगा तो आप उसको बता ही नहीं पाओगे। तो ऐसे ही वेब डिज़ाइनिंग का होता है कि मेरी वेबसाइट आप देखोगे यूज़र फ्रेंडली है, उसमें सिर्फ चार चीज़ें होती हैं, home, picture gallery, packages, contact us. और किसी भी कस्टमर को कुछ ढूंढना नहीं पड़ता कि यहाँ क्लिक करूँ कि वहाँ क्लिक करूँ, सारी चीज़ें चार बटन्स में ही मिल जाती हैं। तो गैलरी क्लिक करूँगा और वेबसाइट गैलरी अपडेट करूँगा। मुजफ्फरनगर बाईपास आ गया, बारह बज के पैंतीस मिनट। ये मुजफ्फरनगर के बाद वाला टोल आ गया, इस जगह का नाम नहीं पता क्या है। अब फास्टैग होने के बाद भी पता नहीं क्यों गाड़ियाँ रुक रुक के चलती हैं। इनके ज़्यादातर तो स्कैनर प्रॉपरली काम नहीं कर रहे होते हैं, हाथ से कर रहे होते हैं। यहाँ स्कैनर काम कर रहा है। देवभूमि उत्तराखंड में आपका स्वागत है। ये उत्तराखंड का बॉर्डर आ गया और अब स्मूथ गाड़ियाँ निकल जाती हैं, देख के बड़ा अच्छा लगता है। नहीं तो बीच में लाइनें लगती थी, ई पास, कोविड टेस्ट, ये सब था, अब वो सब ख़त्म हो गया। यही वो पॉइंट है जहाँ वो पुलिस चेक पोस्ट दिख रही है, यहीं पे यहीं पे पुलिस वाले रोकते थे। यहाँ से गाड़ी लेफ़्ट टर्न हो जाती थी और जाके आप ई, ये जो पॉइंट है यहाँ पे ई पास वगैरह सब दिखाना होता था। बड़े झंझट होते थे, लेकिन सब कुछ नॉर्मल हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब तीसरी लहर ना आए। मंगलौर आ गया, मंगलौर रुड़की के पहले आता है मंगलौर। एक बज के पंद्रह मिनट हुए हैं अभी। रोड तो फर्स्ट क्लास है, एकदम फर्स्ट क्लास। ये सामने चिमनियाँ दिख रही हैं, ये ईंट के भट्टों की चिमनियाँ हैं। इधर भी बहुत सारे भट्टे हैं। गांव का नाम है नंगला इमरती। ये भट्टे, फर्स्ट क्लास रोड आने वाला है हरिद्वार। ये Roorkee By Pass है।
पतंजलि थर्टीन किलोमीटर, इसका मतलब रुड़की है यहाँ से करीब साढ़े छः किलोमीटर, क्योंकि रुड़की से पतंजलि सेवन किलोमीटर है। लेफ्ट को जो रोड जा रही है ये रुड़की जा रही है, यानी Roorkee By Pass ख़त्म होने वाला है और हरिद्वार है यहाँ से करीब तेईस किलोमीटर। गंगा कैनाल के किनारे पे जो जरी कैन वाले बैठे होते हैं वहाँ से एक जरी कैन खरीदूंगा। फिर शायद मुझे थोड़ा सा वापस लौटना पड़ेगा क्योंकि डीजल पंप उसके बाद नहीं है जहाँ से मुझे जंगली रिजॉर्ट का टर्न लेना है। फिर दस लीटर डीजल लेके फिर आगे बढ़ूंगा। की बॉडी आ गया, लेकिन ये है जरी कैन की दुकान है, लेकिन यहाँ गाड़ी रोकना ठीक नहीं है, फिर कहीं लगा लेता हूँ गाड़ी। पार्किंग फुल बता रहा है, लेकिन मुझे पार्किंग में जाना ही नहीं है यार, मुझे तो केवल दस लीटर का जरी कैन लेना है। बस रंग का फर्क है। इसमें डीजल आ जाएगा, गिरेगा तो नहीं?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी
पेटीएम वेटीएम चलता है?
नहीं भैया, यहाँ
हम्म खुले मिल जाएंगे पाँच सौ के? की पौड़ी यहाँ से बस पास में ही है, पैदल जा सकते हैं। Har Ki Pauri की पार्किंग वो सामने लिखा है वाहन पार्किंग। और जाम मेरी गाड़ी से नहीं लगा है, आगे एक गाड़ी खड़ी थी, मैंने देख के लगाई है। अब वो लड़की अभी लेने गई है खुले पैसे, तो पैसे लेके फिर मैं सोच रहा हूँ फिर मैं सोच रहा हूँ कि हरिद्वार ना जाके आगे ऋषिकेश निकल जाऊँ और ऋषिकेश तक कोई ना कोई पेट्रोल पंप मिल जाएगा और वहाँ से भी रास्ता है क्योंकि मुझे वो लंबे रास्ते से ही जाना है, तो फिर उस रास्ते से निकल जाता हूँ। ये पेमेंट लेके आ गई है खुले पैसे, तो चलता हूँ। अच्छा था कि मैं ऋषिकेश चला जाऊँ, लेकिन ये है Har Ki Pauri से पार्किंग वाले उसमें आ गया और यू टर्न से फिर बहुत लंबा जाना पड़ेगा। फिर ये तो वही रूट अपना ठीक है, वो चंडी देवी मंदिर वाला, तो फिर पुराने रूट पे जाता हूँ क्योंकि मैंने कहा भाई पार्किंग नहीं करनी, तो उन्होंने एक ये रसीद बना के दी है, वापसी और टाइम लिख के दिया है एक बज के सैंतालीस मिनट। तो मैंने कहा भाई गाड़ी में बैक करता जाम लग जाता, इसलिए इधर लेके आ गया। तो फिर वहीं जा रहा हूँ पेट्रोल पंप। एक बार मैं अपनी जिप्सी के लिए पेट्रोल लेने के लिए आया था, बहुत साल पहले की बात है, तो यहाँ पेट्रोल मिलता ही नहीं था, ये केवल डीजल पंप था। फिर सिटी के अंदर जाना पड़ा था। अब उल्टा ना हो गया इस बार कि यहाँ पे डीजल ना मिलता। भैया डीजल मिलता है?
डीजल?
हाँ, इसमें दस लीटर दे दो,
हाँ भैया डीजल। फुल करना भैया इसे।
थोड़ा छोड़ देना भैया, गिरे नहीं, क्योंकि को मैंने बता दिया है भाई कि मेरा पिछली बार पेट्रोल गिर गया था इसमें, क्योंकि ये गंगा जल के जरीकेन है ना, ये ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते। तो बस आठ पे रोक देना भैया, आठ पे।
तो मैं दस लीटर वाले में आठ ही
साढ़े सात सौ का कर दूँ भैया?
नहीं, पेटीएम से करूंगा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ आप तो आठ लीटर रोक दो ना, छल के नहीं वो। डीजल तो भरवा लिया इसमें, लेकिन इसका जो बीच वाला ढक्कन था वही टपक गया उसके अंदर, तो पॉलिथीन लगाई है। अब डर ये लग रहा है कि ये गिर ना जाए, क्योंकि पिछली बार जिप्सी का पेट्रोल ले गया था, पेट्रोल गिर गया था, बहुत दिन तक स्मेल आती रही। ये तो डीजल है, पता नहीं ये क्या कांड करेगा। आप पीछे सेट कर दिया है, यहाँ नहीं गिरेगा। तो दोस्तों जंगली रिजॉर्ट जाने के लिए ये सबसे पहले जब आप हरिद्वार में आते हैं तो ये आता है शंकराचार्य चौक। ये देख रहे हैं आप, ऊपर फ्लाईओवर है, नीचे से टर्न ले रहे हैं।